Good Altos morning friends, आज हम बात करेंगे Altos के दूसरे ब्रांड यानी कि Zordan की। उसमें हम डिस्कस करेंगे Hair Care के बारे में, यानी कि आपने अपने बालों की देखभाल है वो कैसे करनी। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, आज के टाइम पे जो बालों की सबसे बड़ी समस्या है, ईदर वो है हेयर फॉल या फिर वो है dandruff. हमारे जो बाल हैं वो सही ढंग से प्रॉपरली ग्रो नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे जो रूट्स हैं वही हेल्दी नहीं है। हमारा जो स्कैल्प है उस पर बहुत ज़्यादा dandruff है और हम अपने बालों की जो केयर है वो सही ढंग से नहीं करते हैं, जिससे क्या है हमारे रूट्स के साथ साथ हमारे जो बाल हैं वो बहुत ज़्यादा अनहेल्दी हो रहे हैं और उसकी वजह से जो हमारी हेयर फॉल है, हमारे बालों का झड़ना है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आप अपने बालों की देखभाल कैसे कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये एक सेवन डेज़ का प्रोसेस है, मींस आपने सेवन डेज़ इसको फॉलो करना है, जिससे मैं आपको श्योरली कह सकती हूँ कि आपके बालों में बहुत ज़्यादा चेंज आएगा। बट उससे पहले हम डिस्कस करेंगे हमारे शैम्पूज़ के बारे में और हमारे हेयर ऑयल्स के बारे में। शैम्पूज़, हमारे पास चार तरह के शैम्पू हैं। सबसे पहला long hair shampoo, second Amla Shikakai shampoo, third prevent hair fall and fourth anti dandruff shampoo. और एक कंडीशनर है जिसका नाम है ओरी ब्राइट हेयर कंडीशनर। अब बात करते हैं हेयर ऑयल की। इसमें हमारे पास है Amla hair oil, hair oil, hair grow oil जिसे कि हम nine in one hair oil भी बोलते हैं, hair shine oil. So friends, अब हम बात करेंगे ये जो सेवन डेज का प्रोसेस है इसको हमने कैसे फॉलो करना है, मींस कौन कौन से डे पे हमने कौन कौन सा जो स्टेप है वो परफॉर्म करना है। डे वन पे आप क्या करेंगे, मॉर्निंग में आप अपने हेड को शैम्पू से वॉश करेंगे। मेक श्योर जब भी आप शैम्पू अप्लाई करेंगे आपने अपने रूट्स में और अपने स्कैल्प में अच्छे से शैम्पू लगाना है और पूरे हेयर्स पे अच्छे से शैम्पू अप्लाई करके उसे आप दो से तीन मिनट तक मसाज करेंगे, यानी कि अच्छे से अपने बालों के अंदर सर्कुलेट करेंगे और दो तीन मिनट के लिए आप उसे रखेंगे। उसके बाद आपने नॉर्मल वाटर के साथ उसे वॉश करना है। इसके बाद आपने अपने बालों में हेयर कंडीशनर लगाना है। जितनी भी क्वांटिटी आपके बालों के अकॉर्डिंग आपको कंडीशनर की चाहिए वो आप लेके उसे लगाएंगे, अपने बालों के नीचे लगाना है। आपने कंडीशनर को अपने हेयर के रूट्स में नहीं लगाना। दो से तीन मिनट अगेन आप अपने बालों को ऐसे रखेंगे कंडीशनर लगा के। उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से उसे वॉश कर देंगे। इसके बाद आपने क्या करना है, ओरी आंवला को मॉर्निंग एंड इवनिंग लेना ही लेना है। इससे क्या है, आपके जो बाल हैं वो हेल्दी बनेंगे। डे टू पे आपने क्या करना है, आपने अपने बालों पे हेयर विटालाइजर अप्लाई करना है और साथ ही साथ ओरी आंवला और न्यूट्रोप्राश कैप्सूल को लेना है।
जो प्रोसेस हमने डे टू पे फॉलो किया है, सेम प्रोसेस आप डे थ्री पे भी फॉलो करेंगे। फोर्थ डे पे आप क्या करेंगे, अगेन अपने बालों को शैम्पू से वॉश करेंगे, कंडीशनर अप्लाई करेंगे। उसके बाद आपने सुबह और शाम ओरी आंवला सिरप लेना है। फिफ्थ डे पे अगेन आप अपने बालों में विटालाइजर लगाएंगे। उसके बाद ओरी आंवला एंड न्यूट्रोप्राश कैप्सूल को लेना है। सिक्स्थ डे भी आप ये सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे। फ्रेंड्स, जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है हेयर फॉल की या कोई और बालों की समस्या है लाइक dandruff और एनीथिंग, तो उस केस में ये जो आप ओरी आंवला और न्यूट्रोप्राश दो टाइम ले रहे हैं उसको आप तीन टाइम लेंगे। अब खास बात का आपने क्या ध्यान रखना है, अगर आपके बालों की बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रही है, मीन्स आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, तो उस केस में आप प्रिवेंट Hair Fall Shampoo लगाएंगे और साथ ही साथ अपने बालों में हेयर ग्रो ऑयल लगाएंगे, यानी कि नाइन इन वन ऑयल। यदि आपके बालों में बहुत ज़्यादा dandruff है तो उस केस में आप Anti Dandruff Shampoo लगाएंगे और नॉर्मल हेयर ऑयल यूज़ करेंगे। और अपने बालों की वृद्धि के लिए आप Long hair Shampoo लगाएंगे और आंवला हेयर ऑयल अप्लाई करेंगे। अपने बालों को हेल्दी यानी कि मजबूत बनाने के लिए आप Amla Shikakai Shampoo यूज करेंगे। इसके साथ आप आंवला हेयर ऑयल अप्लाई करेंगे। सबसे ज़रूरी इसमें ये है, अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल कम झड़ें और जितनी भी बालों की समस्या है जिससे आप सफ़र कर रहे हैं वो चीज़ ना हो, तो आप शैम्पू अच्छे ढंग से करेंगे, अपने रूट्स पे अच्छी तरह उसको लगाएंगे और आपने ऑयलिंग है वो करते रहना है, जिससे क्या है आपके बालों को स्ट्रेंथ मिलेगी और आपके बाल हैं वो मजबूत और हेल्दी बनेंगे। सो फ्रेंड्स, ये तो हमने बात की Hair Care की, यानी कि आप अपने बालों की समस्याओं से कैसे बच सकते हैं, उनका हल कैसे कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय अल्टॉस।